Good morning everyone. How are you? I hope you all are fine at your home. So students, आज हम क्लास सेवन्थ की एन एलियन हैंड बुक में से chapter number one The Tiny Teacher को कंटिन्यू करने जा रहे हैं। बच्चों, आपको पता ही है कि हमने इस चैप्टर का पार्ट वन जो है वो पहले से ही डिस्कस कर लिया है। आज हम अब इस चैप्टर को कंटिन्यू करेंगे। Now let's start. The queen ant has a pair of wings which she cast off before she begins to lay eggs. इसका मीनिंग क्या है? जो क्वीन एंट होती है उसके पास क्या होते हैं? विंग्स का पेयर होता है, मीन्स कि पंख होते हैं। Which she cast off before she begins to lay eggs, जिसको वो क्या करती है? कैस्ट ऑफ का मीनिंग क्या होता है? थ्रो करना। मीन्स कि जब वो एग्स देने लगती है तो वो अपने विंग्स को क्या कर देती है? थ्रो कर देती है, गिरा देती है। Eggs hatch and become grubs, grubs change into cocoons and cocoons break to bring forth complete ants. इसका मीनिंग क्या है? जब एग्स जो है वो टूट जाते हैं तो वो ग्रब्स में चेंज हो जाते हैं। ग्रब्स किस में चेंज होते हैं? कुकून्स में। एंड कुकून्स जब टूटते हैं तो वो क्या बन जाते हैं? कंप्लीट एंट्स बन जाते हैं। मीन्स कि इस सेंटेंस में आपको एंट की लाइफ साइकिल के बारे में बता रखा है कि जो एग्स होती हैं जब वो टूटते हैं तो वो ग्रब्स में चेंज होते हैं। ग्रब्स किस में चेंज होते हैं? कुकून्स में। एंड कुकून्स किस में चेंज हो जाते हैं? परफेक्ट एंट्स में। Okay, the life of an ordinary ant in the ant hill is a book which many of us seldom open. देखो, जो एंट हिल्स में ऑर्डिनरी एंट रहती है, मीन्स की साधारण सी एंट रहती है, उसकी जो लाइफ होती है वो एक ऐसी बुक होती है जिसको कोई भी कभी भी ओपन नहीं करता, या बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो इस बुक को ओपन करते हैं। The queen is the mother of the entire population of the colony. Means कि इसका मीनिंग क्या है कि वहाँ पे जितनी भी एंट हिल्स में पॉपुलेशन रहती है, जितनी भी एंट्स रहती है, उसको कॉलोनी कहा जाता है। और जो ये क्वीन एंट होती है वो पूरे की पूरी उस कॉलोनी की क्या होती है, उस कॉलोनी की क्या होती है? मदर। ठीक है, समझ आई? मीन्स कि वहाँ पे जितनी भी पॉपुलेशन रहती है, पॉपुलेशन मीन्स जितनी भी एंट्स की पॉपुलेशन रहती है, तो वो क्या होती है? जो क्वीन एंट होती है वो पूरी की पूरी पॉपुलेशन की क्या मानी जाती है? Mother. It lives for about fifteen years, means कि वो जो है टोटल फिफ्टीन ईयर्स जो है वो जीवित रहती है। It has a pair of wings, उनके पास क्या होता है? Pair of, pair of wings किसके पास होते हैं? क्वीन एंट के पास होते हैं। Now But bites them off after its wedding flight. अब देखो वो ना अपने ना विंग्स को क्या कर लेती है, बाइट कर लेती है, कट कर लेती है। कब करती है? जब उसकी वेडिंग फ्लाइट होती है, मीन्स कि जब उसकी शादी होने वाली होती है। This flight takes place on a hot summer day. Means कि जब जो उसकी वेडिंग फ्लाइट होती है वो कब होती है? हॉट समर डेज में होती है। The queen leaves the nest. उस समय जो क्वीन है वो अपने नेस्ट को छोड़ देती है and goes out to meet a male male ant और ड्रोव। मेल एंट को और क्या कहा जाता है? ड्रोव। देखो बच्चों ये क्या कह रहे हैं, जब क्वीन एंट की वेडिंग फ्लाइट होती है तो वो ना अपने नेस्ट को छोड़ देती है और अपने मेल एंट से मिलने के लिए मतलब एयर में ऊंची उड़ान भर लेती है। On its return to earth, it gets rid of its wings and then does nothing but lay eggs. जब वो अर्थ पे वापस आती है, रिटर्न होती है, तो ना वो अपने विंग्स को क्या कर लेती है, कट कर लेती है। मैंने अभी आपको बताया था। Then does nothing but lay eggs. तो उसका वर्क क्या होता है, सिर्फ वो जो है एग्स देती है, उसके अलावा वो कुछ भी नहीं करती। Eggs hatch and grubs come out. अब देखो एग्स जो है वो टूट जाते हैं और वो किस में चेंज हो जाते हैं, ग्रब्स में, मीन्स कि उसमें से ग्रब्स आ जाते हैं बाहर। सोल्जर्स गार्ड देम, सोल्जर्स होते हैं उसकी चौकीदारी करते हैं, मीन्स कि सोल्जर्स एंड्स जो होती है वो उसकी क्या करती है, चौकीदारी करती है, उनका ध्यान रखती है। Workers feed and clean them, जो वर्कर्स एंड्स होती है वो उनको खिलाती है, उनको क्लीन करती है and also carry them about daily for airing, exercise and sunshine. इसका मीनिंग क्या होता है, और जो वर्कर्स एंड्स होती है वो उनको कैरी करके लेके आती है, क्यों लेके आती है, एयरिंग के लिए, एक्सरसाइज करवाने के लिए और सनशाइन के लिए। टू और थ्री वीक्स लेटर, टू और थ्री वीक्स के बाद क्या होता है, ग्रब्स बिकम कुकून। जो ग्रब्स होते हैं वो किस में चेंज हो जाते हैं, कुकून्स में। And lie without food और activity for three weeks more. अब देखो वो थ्री वीक्स मोर जो है क्या करते हैं, विदाउट फूड और विदाउट एनी एक्टिविटी रहते हैं। Then the cocoons breaks and perfect ants appear. उसके बाद क्या होता है, कुकून्स भी टूट जाते हैं और वो परफेक्ट एंट्स अपीयर। उसके बाद क्या होता है, परफेक्ट, परफेक्ट एंट जो है वो दिखाई देने लग जाती हैं, मीन्स कि वो परफेक्ट एंट में चेंज हो जाते हैं। Now it's time for teaching and training. अब देखो बच्चों उसका क्या टाइम होता है, टीचिंग करने का एंड ट्रेनिंग करने का। मीन्स कि जो अब एंट जो है वो पूरी तरह से अपीयर होने लगी थी, अब उनका क्या टाइम आया है टीचिंग करने का एंड ट्रेनिंग करने का। मीन्स कि वो कुछ सीखते हैं, ट्रेनिंग लेते हैं। New ants learn their duties from old ants as workers, soldiers, builders and cleaners etcetera. अब देखो जो न्यू एंड्स होती है वो जो ओल्ड एंड्स से क्या करती है, कुछ सीखती है, अपनी ड्यूटी से रिलेटेड सीखना शुरू कर देती है as a worker, soldiers, builder, cleaner etcetera. ठीक है, मीन्स कि वो ओल्ड एंट से जो भी उन्होंने आगे कार्य करने होते हैं अपनी ड्यूटीज़ को वो सीखना स्टार्ट कर देती है as workers, soldiers, builders, cleaner etcetera. After a few weeks training, अब देखो कुछ वीक्स ट्रेनिंग के बाद क्या होता है, the small ant are ready to go out into the big world of work. अब देखो वर्क करने के लिए स्मॉल एंट जो होती है वो पूरे के पूरे संसार में बिल्कुल रेडी हो जाती है वर्क करने के लिए। An ant hill is a home not only for ants. अब देखो ये क्या कह रहे हैं, जो एंट हिल्स जो होम होता है एंट्स का, वो सिर्फ एंट्स का ही होम नहीं होता, but also for some other creatures. वहाँ पे कुछ और क्रीचर्स भी रहते हैं, beetles, lesser breeds of ants and the green fly. ये जो क्रीचर्स हैं ये भी क्या रहते हैं, उस नेस्ट्स में ही रहते हैं, एंट हिल्स में ही रहते हैं। Why do ants want these alien creatures to live in their nest? अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन पुट किया गया है कि जो ये एंट्स होती है ये इन एलियन क्रीचर्स को अपने नेस्ट में क्यों रहने देना चाहती है। फॉर सेवरल रीजंस, इसके भी कुछ रीजंस हैं। Some give off smell pleasant to the ants senses. अब देखो कुछ जो होते हैं वो क्या करते हैं, एंट्स को बहुत सुहावनी सी क्या देते हैं, स्मेल देते हैं। Next, other give sweet juices, और जो कुछ क्रिएचर्स होते हैं वो उनको स्वीट जूस देते हैं। And some are just pets और playthings like cats and dogs to human beings. जैसे कि बच्चों हम होते हैं, हम जो है पेट्स रखते हैं as a cows, as a dogs, या हम कोई प्ले थिंग्स रखते हैं अपने पास, हमारे ये शौक होते हैं ये मान लो। तो ऐसे ही क्या होता है, जो एंट्स होती है वो भी क्या करती है, एज अ पेट्स इनको अपने पास रखती है। The green fly is the ants cow. देखो जो ग्रीन फ्लाई होती है वो एंट्स की काउ होती है। The ants train it to give honey dew. अब देखो बच्चों ये क्या कह रहे हैं, जो एंट्स होती है ना वो ग्रीन फ्लाई को मतलब हनी ड्यू देने के लिए ट्रेन करती है। लाइक मिल्क, जो हनी ड्यू होता है वो एंट्स का ना मिल्क माना जाता है। With the touch of their antennae, वो क्या करती है फिर उनसे मतलब उनको ट्रेन करती है ग्रीन फ्लाई को, और उनसे क्या करती है, हनी ड्यू लेती है। जैसे हम मिल्क लेते हैं ना काउ से, वैसे ही वो क्या करती है, हनी ड्यू लेती है with the touch of their antennae. अब आप सोच रहे हो कि ये हनी ड्यू से लेती कैसे है, वो जो है अपने एंटनी को टच करके ग्रीन फ्लाई से क्या लेती है, honey dew. They milk it just as we milk the cow. अब देखो जैसे कि हमारा ये मिल्क जैसे हम काउ से लेते हैं ना, तो ये जो है वो क्या करती है, ये जो है ग्रीन फ्लाई से मिल्क लेती है। Okay, have humans learn as much of ants have. अब देखो वो कह रहे हैं ह्यूमंस को एंट्स से कुछ सीखना चाहिए। परहैप्स they have, वो कहते हैं शायद उनको सब कुछ पता भी है, but they have not put their learning to good use. मगर वो जो है कुछ भी मतलब ऐसा अच्छा कुछ भी नहीं करते कि ऐसे लगे कि उनको कुछ सीखने की ज़रूरत ही नहीं है, मतलब वो गुड एफर्ट्स नहीं डालते अपने वर्क को करने में। They may still learn a few things from this tiny teacher. अब वो कह रहे कि हमें ना क्या करना चाहिए? उस टाइनी टीचर से कुछ थिंग्स को सीखना चाहिए, कुछ बातों को सीखना चाहिए, like hard work, sense of duty and discipline, cleanliness, care for the young ones. देखो जैसे कि वो कितना हार्ड वर्क करती है, कितने अच्छे से अपनी ड्यूटी को परफॉर्म करती है, कितने डिसिप्लिन से वो रहती है और कैसे वो कितने डिसिप्लिन से अपना वर्क कंप्लीट करती है। क्लीनलीनेस मीन्स कि अपनी एंट हिल्स में बिल्कुल साफ़ सफाई रखती है। Care for the young ones, आपने देखा ही है अभी पूरी स्टोरी में कि कितने मतलब अपने यंग वंस का कैसे वो ध्यान रखती है, कैसे वो उसकी केयर करती है। एंड अबव ऑल, और इसके अलावा a firm loyalty to the land where they live, जहाँ पे वो रहते हैं, जिस लैंड पे वो रहते हैं, कैसे वो वफादारों की तरह अपना वर्क करते हैं। सो स्टूडेंट्स, हमें भी इस टाइनी टीचर से बहुत सारी बातों को सीखना चाहिए, लाइक जैसे कि हार्ड वर्क हो गया, ड्यूटी होगी कोई भी काम को करने की, डिसिप्लिन से रहना चाहिए, डिसिप्लिन से अपनी ड्यूटी को परफॉर्म करना चाहिए, क्लीनलीनेस का भी ध्यान रखना चाहिए, अपने यंग वंस की केयर करनी चाहिए और अपनी मातृभूमि के प्रति भी हमें अपनी वफादारी को दिखाना चाहिए, शो करना चाहिए। ओके बच्चों, तो अब आपने क्या करना है, इस टाइनी टीचर से जो आपने सब कुछ सीखा है वो जो है अपनी लाइफ में मतलब कि शो करना है कि मतलब सबको पता चले कि तुम कितने हार्ड वर्क हो, है ना, कितने डिसिप्लिन हो। Okay students, thank you.